ऋषिसूनक को UK के न्यू पी एम बनते ही ऐसा लग रहा है मानो पूरा ब्रिटेन भारत के सपोर्ट में आ गया है। दरअसल हाल ही में हुई जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में आप सबको पता ही होगा कि नरेंद्र मोदी और ऋषिसूनक के बीच हुई वार्ता में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को एक्सेप्ट कर लिया गया था, जिसमें भारत के जो भी नागरिक ब्रिटेन में जाकर के अपना जॉब पाना चाहते थे वो दो साल तक बिना वीजा के वहां रह सकते थे। वहीं United Nation of Security Council में एक प्रस्ताव लाया गया था जिसमें यूनाइटेड नेशन के स्थायी सदस्यों के विस्तार को लेकर के अहम चर्चा होनी थी। आपको बता दें कि यूनाइटेड नेशन में प्रेजेंट टाइम में पाँच स्थायी सदस्य और दस नॉन स्थायी सदस्य हैं। इसी के चलते इनके विस्तार पर समय समय पर चर्चा होती रहती है। इस बार की बैठक में UK की प्रवक्ता बाबरी वुडवर्ड ने यह कहा कि हम भारत सहित जर्मनी, जापान, ब्राजील और एक अफ्रीकन देशों को स्थायी सदस्य बनने पर सहमति प्रदान करते हैं। और वहीं उन्होंने यह भी कहा कि हम नॉन परमानेंट सदस्य को दस से पंद्रह करने में भी सहमत हैं। वहीं ब्रिटेन की बात को दोहराते हुए फ्रांस ने भी भारत के वीटो पावर को लेकर के समर्थन किया है। और आपको बता दें कि रूस भी समय समय पर भारत को वीटो पावर दिलाने की कोशिश करता रहता है। अब अहम बात अमेरिका और चीन के ऊपर अटकी है। यदि अमेरिका और चीन यह मान जाए कि भारत को वीटो पावर मिल जाए तो भारत को वीटो पावर जल्द ही मिल सकती है। रही बात ब्राजील, जर्मनी, जापान और एक अफ्रीकन देश की, तो अफ्रीकन देश का यह डिपेंड करेगा कि वह अफ्रीका का कौन सा देश है, और जर्मनी का विरोध तो रसिया ही कर देगा। रही बात जापान की, तो रसिया और चीन मिलकर के जापान को वीटो पावर देने से सख्त मना कर देंगे। अब ब्राजील और इंडिया जल्द ही वीटो पावर की श्रेणी में आ सकते हैं। जय हिंद।